चक्रीय चतुर्भुज। आपने देखा है कि तीन असमरेख बिंदुओं से होकर एक और केवल एक ही वृत्त खींचा जा सकता है। क्या हम चार असमरेख बिंदुओं, जिनमें कोई तीन बिंदु समरेख नहीं हैं, को लेकर एक वृत्त खींच सकते हैं? कोई तीन असमरेख बिंदु पी क्यू आर लेकर एक वृत्त खींचने पर हमें चौथे बिंदु एस की स्थिति निम्न प्रकार प्राप्त हो सकती है। स्थिति एक, दो, तीन। स्थिति एक में बिंदु एस वृत्त के बाह्य भाग में, स्थिति दो में वृत्त पर तथा स्थिति तीन में वृत्त के अंतः भाग में स्थित है। अतः हम कह सकते हैं कि चार असमरेख बिंदु से होकर एक वृत्त खींचने पर चारों बिंदु एक वृत्त में हो सकते हैं और नहीं भी। उपरोक्त आकृति में बिंदु पी क्यू आर एस को मिलाने पर चतुर्भुज प्राप्त होगा। देखिए आकृति उनहत्तर। स्थिति एक, स्थिति दो, स्थिति तीन। स्थिति दो में प्राप्त चतुर्भुज पी क्यू आर एस के चारों शीर्ष वृत्त पर स्थित है। यदि किसी चतुर्भुज के चारों शीर्ष एक वृत्त पर स्थित होते हैं तो वह चक्रीय चतुर्भुज कहलाता है। क्या इस चतुर्भुज का कोई विशेष गुण होता है जो अन्य चतुर्भुज में सामान्यतः नहीं होता है? करके देखें। किसी भी त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए। वृत्त पर कोई चार बिंदु लेकर चतुर्भुज बनाइए। उनके सम्मुख कोणों को मापकर उनका योगफल ज्ञात कीजिए। आप पाएँगे कि ऐसा चतुर्भुज जिसके चारों शीर्ष वृत्त पर हो, उनके सम्मुख कोणों का योगफल 180 अंश होता है। आइए अब हम उपरोक्त कथन का तार्किक रूप ज्ञात करेंगे। प्रमेय 10 कथन, चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योगफल 180 अंश होता है। बच्चों, हमने अभी चक्रीय चतुर्भुज के बारे में पढ़ा। चक्रीय चतुर्भुज यानी कि ऐसा चतुर्भुज जिसके चारों शीर्ष वृत्त की परिधि पर होते हैं। यानी यदि मुझे इस वृत्त पर एक चक्रीय चतुर्भुज बनाना है तो इस वृत्त की परिधि पर कितने बिंदु लेने होंगे? चार बिंदु। और साथ में चक्रीय चतुर्भुज की एक विशेषता भी हमने जानी कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग 180 अंश होता है। तो चलिए हम इस बात की पुष्टि प्रायोगिक सत्यापन से करते हैं और उसके बाद हम इसको तार्किक रूप से भी सिद्ध करेंगे। तो पहले ले लेते हैं इस वृत्त की परिधि पर चार बिंदु, लेकिन हमें क्योंकि कोण का मापन भी करना है इसलिए इसका किसका उपयोग करेंगे हम? इन चांदों का उपयोग भी हम करेंगे। चारों बिंदुओं के साथ हम इसे लगा देंगे और फिर हम इसका प्रायोगिक सत्यापन देखेंगे। तो चलिए यहाँ पे मैं एक बिंदु ले लेती हूँ ए। हम ये चारों बिंदु कहीं भी ले सकते हैं। ये मैंने ले लिया यहाँ पर बिंदु बी, बिंदु सी ले लेते हैं। ये चारों बिंदु आप वृत्त की परिधि पर कहीं भी ले सकते हैं। और ये ले लिया बिंदु डी। ये देखिए ए बी सी डी। चतुर्भुज बनाने के लिए हमें चार रेखाखंडों की जरूरत पड़ेगी, तो वो रेखाखंड बना लें। ये देखिए अच्छे तरीके से इसे ये हम बना लिए। ये देखिए ये हो गया हमारा चक्रीय चतुर्भुज ए बी सी डी। अब हमें कोण का मापन कर कर यह देखना है इसके सम्मुख कोण। सम्मुख किसे कहेंगे हम? इस कोण ए के लिए, ये जो हमारा एक कोण बन रहा है यहाँ पर, इस कोण ए के लिए सम्मुख कोण कौन सा होगा? कोण सी। और कोण बी के लिए सम्मुख कोण कौन सा होगा? कोण डी। तो हमें यह देखना है कि क्या कोण ए और कोण सी के कोणों के मानों का जो योग आएगा वो 180 आता है या नहीं। और बिल्कुल इसी प्रकार हम यह भी चेक करेंगे कि कोण बी के सम्मुख कोण जो डी है, इन दोनों कोणों के मापों का योग 180 अंश होगा या नहीं। तो चलिए पहले शुरुआत कोण ए से कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमने ये ज़ीरो सेट कर लिया आधार, और उसके बाद हम देख रहे हैं तो ये कितना मिल रहा है, देखिए ये आ रहा है हंड्रेड डिग्री। तो इसे कितना आना चाहिए? 80 अंश। देख लेते हैं, ये हो गया ज़ीरो और ये देखिए ये आ रहा है 80। आप अच्छे से देख लें, ये कोण ए मिल रहा है हमको 100 अंश का और ये हमें कोण सी मिल रहा है 80 अंश का। तो ये कितना हुआ इसका योग? 180 अंश। चलिए बी के बारे में भी देख लें, कोण बी देख लेते हैं। कोण बी फिर से आ रहा है 100 और फिर ये तो संयोग हो गया ऐसा कि यहाँ हमें ये ये देखिए ये आ रहा है 80। तो ये 100 और ये 80, पुनः ये 100 और ये 80, यानी कि सम्मुख कोणों का योग हो गया 180 अंश। तो चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग कितना होता है? 180 अंश। आप किसी भी माप का यहाँ चक्रीय चतुर्भुज यदि बनाएंगे वृत्त पर तो सदैव आपको उसके सम्मुख कोणों का योग 180 अंश मिलेगा। तो चलिए अब इसे तार्किक रूप से सिद्ध कर लें।